हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप एक पीएफ मेंबर हैं तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आप लोग को एक इंटरेस्टिंग, एक जरूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को बताने वाला हूँ, शेयर करने वाला हूँ। क्या है जरूरी इन्फॉर्मेशन वो सबसे पहले समझ लेते हैं। दोस्तों जब भी आप अपना Uan नंबर को एक्टिवेट करते हैं तो उस समय दोस्तों क्या होता है, जो भी आपका डिटेल होता है आपके पीएफ अकाउंट के साथ वही डिटेल आपका आधार कार्ड से मैच होता है। मतलब जो भी आपका पीएफ अकाउंट के साथ मोबाइल नंबर लिंक होता है वही मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए, तभी ओटीपी आता है और तभी वेरीफाई होता है, तभी आपका Uan नंबर एक्टिवेट हो जाता है। ठीक है, फाइनली आप तो अपना Uan नंबर एक्टिवेट कर लिए, उसमें आपके पास जो भी आधार कार्ड है उसमें जो मोबाइल नंबर लिंक है सेम आपके पीएफ अकाउंट के साथ लिंक था, तो आपका Uan नंबर एक्टिवेट हो गया। लेकिन तो बाद में क्या होता है, किसी कारणवश जो आपका मोबाइल नंबर है वो खो जाता है, चोरी हो जाता है, गुम हो जाता है। इस केस में क्या करते हैं, आप अपने आधार कार्ड के साथ दूसरा मोबाइल नंबर लिंक करवा लेते हैं। तो दोस्तों आपने आधार कार्ड के साथ तो दूसरा मोबाइल नंबर लिंक करवा लिया, लेकिन आपने अपने पीएफ अकाउंट के साथ दूसरा मोबाइल नंबर जो आपने लिंक किया अपने आधार कार्ड के साथ, वही मोबाइल नंबर आप अपना पीएफ अकाउंट के साथ लिंक नहीं किया, मतलब अपडेट नहीं किया। तो इस केस में आपको काफी ज्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ जाएगा। जैसे कि जब भी आप क्लेम करने के लिए जाएंगे तो आपका ओटीपी नहीं आ पाएगा, क्योंकि आपके पीएफ अकाउंट में दूसरा मोबाइल नंबर है, आपके आधार कार्ड में दूसरा मोबाइल नंबर हो जाएगा। या तो फिर जब भी पासवर्ड चेंज करने के लिए जाएंगे तो आपका पासवर्ड भी चेंज नहीं होगा, क्योंकि वहां भी आपके आधार कार्ड से ओटीपी से वेरीफाई करना होता है, तभी पासवर्ड चेंज होता है। या दोस्तों इसके अलावा काफी सारा प्रॉब्लम का सामना भी आपको करना पड़ जाएगा। तो इसका यही सोल्यूशन होता है कि जब भी आप अपने आधार कार्ड में मोबाइल नंबर चेंज करते हैं तो उसी समय आप अपने पीएफ अकाउंट में भी मोबाइल नंबर को अपडेट कर दें। जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ आपने अभी फिलहाल लिंक किया है वही मोबाइल नंबर आपको अपने पीएफ अकाउंट के साथ भी अपडेट करना होगा, लिंक करना होगा। तो किस प्रकार से किया जाता है इस वीडियो में आपको प्रोसेस बताने वाला। तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा, तो चलिए किस प्रकार से करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आप अपने फोन, लैपटॉप, कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर ब्राउजर आपको ओपन कर लेना। सर्च बार में आपको टाइप करना ईपीएफओ। ईपीएफओ जैसे टाइप करेंगे पहला वेबसाइट आपके पास नजर आता है E P F India dot G O V dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है। सबसे ऊपर में पहला ऑप्शन में सर्विस नजर आता है, वो सर्विस पर आ जाइए। दूसरा ऑप्शन में फॉर एम्प्लॉयज पर आपको चले आना, ठीक है। फॉर एम्प्लॉयज पर जैसे आएंगे उसके बाद नीचे आ जाइए। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे एक सेक्शन नजर आता है सर्विस का। सर्विस में आ जाने के बाद यहाँ पे दूसरा नंबर में नजर आता होगा मेंबर यूएन ऑनलाइन सर्विस नजर आता होगा, ठीक है। आपको दूसरा नंबर पर ही क्लिक कर देना है। जैसे तो दूसरा नंबर पर क्लिक करते हैं उसके बाद फाइनली आपको अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन होना होगा, तभी आप अपना पीएफ अकाउंट में मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं या तो फिर अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए पहला कॉलम आपका जो भी Uan नंबर होगा यहाँ फिल कीजिए, पासवर्ड फिल कीजिए, उसके बाद जो यहाँ पे कैप्चा नजर आता है वो कैप्चा फिल कीजिए, उसके बाद साइन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे साइन पे क्लिक करते हैं, साइन पे क्लिक करने के बाद आपके पास एक पॉपअप विंडो यहाँ पे आ जाता है, तो यहाँ पे आपको लेटर पर क्लिक कर देना है। लेटर पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपका इन्फॉर्मेशन शो हो जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर चेंज करना, अपडेट करना जो आपके आधार कार्ड पे है, तो वो किस प्रकार से करेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज का आइकन बना हुआ नजर आता होगा, ऑप्शन यहाँ पे मैनेज देख सकते हैं लिखा हुआ नजर आता होगा, ठीक है। जैसे मैं हाईलाइट कर दिया हूँ तो आपको मैनेज पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों मैनेज पर क्लिक करते हैं उसके बाद नीचे आ जाइए, यहाँ पे नजर आता है कॉन्टैक्ट डिटेल नजर आता होगा, ठीक है। यहीं पे आपका मोबाइल नंबर होगा या तो फिर ईमेल आईडी होगा, ठीक है।
कॉन्टैक्ट डिटेल पर क्लिक कर देना। जैसे दोस्तों कॉन्टैक्ट डिटेल पर क्लिक करेंगे उसके बाद इस प्रकार से इंटरफेस आ जाता है, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो पहले से मोबाइल नंबर रजिस्टर होता है वो यहाँ पे आपके पास हो जाता है, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, जो आपने अभी आपने आधार कार्ड के साथ लिंक किया है या तो अपडेट किया वही मोबाइल नंबर आपको अपडेट करना है। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे नजर आता है चेंज मोबाइल नंबर, ठीक है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं नजर आता होगा aadhar link mobile number, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, जो अभी फिलहाल आपने आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर जो अपडेट किया है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है, ठीक है। यहाँ फिलअप कीजिए। उसके बाद दोबारा से यहाँ पे सेम मोबाइल नंबर यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद गेट ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। जैसे गेट ओटीपी पर क्लिक करते हैं उसके बाद जो अभी फिलहाल आपने यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल किए जो आपके आधार कार्ड के साथ अभी लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आता है, ओटीपी से वेरीफाई कीजिएगा, उसके बाद सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने के बाद फाइनली आपका मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर अपडेट कर लिया हूँ, इसलिए मैं दोबारा से नहीं कर सकता, ठीक है। बाकी मैंने आपको प्रोसेस बता दी हूँ, सेम प्रोसेस है, काफी ईजी है और यहाँ से आपको करना ही होगा, तभी आप आगे का प्रोसेस कर सकते हैं, तभी आप अपना पीएफ अकाउंट क्लेम कर सकते हैं, या तो पासवर्ड वगैरह चेंज करना होगा तभी आप कर सकते हैं, ठीक है। केवल यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना है, गेट ओटीपी पर क्लिक करना है, ओटीपी आएगा, ओटीपी वेरीफाई कीजिए, उसके बाद फाइनली आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे रजिस्टर हो जाता है, ठीक है। जो आपके आधार कार्ड के साथ अभी होगा वही मोबाइल नंबर यहाँ पे आ जाएगा। तो यही था दोस्तों प्रोसेस जो इस वीडियो में आपको बता दी हूँ, कंप्लीट जानकारी भी आपको दे दी हूँ। आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छा लगा हो और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हुए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं इसी प्रकार वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए सब्सक्राइब का बटन मिलता होगा, इस पर क्लिक कर देना। बेल घंटे भी आप लोगों को प्रेस कर देना है ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। किसी प्रकार डाउट या कंफ्यूजन रहता है तो आप डायरेक्ट कमेंट कीजिएगा, जो भी प्रॉब्लम आता होगा वो भी बता सकते हैं, जो भी सोल्यूशन होता है मैं आप लोगों को कमेंट के जरिए बता देता हूँ। तो फिर से मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।